जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। मैं हरिओम शर्मा आज आपको एक छोटा सा उपाय बता रहा हूँ। तेरह अक्टूबर की बड़ी एकादशी है और ये छोटा सा उपाय आप ज़रूर करें। जिनको भी संतान प्राप्ति में परेशानी आ रही है या धन प्राप्ति की प्रॉब्लम है तो यह परमा एकादशी दोनों की प्राप्ति कराती है। भगवान कृष्ण गौ माता को बड़ा प्रेम करते थे और आज के दिन पुरुषोत्तम एकादशी है और इसमें गौमाता की पूजा का बड़ा महत्व है। जो लोग गौमाता की पूजा करते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं स्वयं भगवान श्री कृष्ण पूरी करते हैं। तो इस दिन आपको एक क्रीम कलर का कपड़ा ले लेना है, सवा दो मीटर का, और इसका उपाय करना है गौ माता का। सबसे पहले स्नान आदि करें। स्नान आदि करके भगवान कृष्ण की पूजा करें और भगवान कृष्ण की पूजा के बाद में आपको गौ माता की पूजा करनी है। पुरुषोत्तमा परमा एकादशी की कथा पूरी सुने, उसका बड़ा महत्व है। और कथा सुनने के बाद में फिर आपको गौशाला जाना है या पास कहीं गाय हो तो आप वहाँ भी जाएं। गौ माता से अपनी प्रार्थना बोलते हुए सबसे पहले गौ माता को टीका लगाएं। उसके बाद में अपने हाथ में, इस दिन आज आपको रोटी नहीं खिलानी, अपने हाथ में थोड़ा सा मीठा लेकर के और गौ माता को खिला दें। उसके बाद में सवा दो मीटर का कपड़ा लेकर के गौ माता को उड़ा दें। सात परिक्रमा करें और गौ माता के गले में घंटी बांध दें। घंटी बांधने के बाद में आप हो सके तो सवा पाँच किलो गौ माता के लिए आटा या चोकर जो भी आपकी इच्छा हो वहाँ पर तुलवा करके रख दे गौ माता के लिए। उसके बाद में थोड़ा सा गौ माता का दूध लेना है। गौ माता का दूध आपको लेना है, वहीं से गौशाला से ले लें। और शाम को जब आप फलाहार करेंगे तो वह गौ माता का दूध आपको ग्रहण करना है। ध्यान रहे कि गौ माता का दूध आपको ग्रहण करना है। उसके बाद में आप द्वादशी वाले दिन एक थाली भोजन बनाएं अपने हाथ से और वह ब्राह्मण को दान देकर के आएँ और उसी में से थोड़ा सा भोजन जो आप बनाएं उसमें से ले जाएं और गौ माता को खिला करके आएँ। पूरा विधि इसी प्रकार से आपको करनी है। और भगवान विष्णु की पूजा, कृष्ण की पूजा, राधा कृष्ण जी की पूजा और दीपदान का बड़ा महत्व है। शाम के समय भगवान के सामने और गौशाला में शिव जी के सामने अपने हाथ से आटे का दीपक बना करके जरूर जलाएं, जो आरती का समय होता है उस समय। यह छोटा सा उपाय है, आप जरूर करें। बाकी संपूर्ण विधि की जानकारी के लिए मैं एकादशी की वीडियो डाल दी है और उसका लिंक भी इसमें डाल दूंगा, शाम तक लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वो कथा आपको मिल जाएगी। तो आप जरूर करें, आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। जय श्री कृष्ण, जय गौ माता की।